अस्सलाम वालेकुम, Open Mic Cafe में वेलकम बैक। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूपा। व्यूअर्स, कई मुसलमान ममालिक में फैमिली प्लानिंग के प्रोग्राम्स पर बड़ी कामयाबी से अमल होता है, लेकिन पाकिस्तान में ना सिर्फ इस टॉपिक को अवॉइड किया जाता है बल्कि एक स्टिग्मा समझा जाता है। इसकी क्या वजूहात हैं और फिर इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, इस पर बात करेंगे हमारे शो में हमारे पैनलिस्ट से, हमारे रिसर्चर से और डमी म्यूजियम से आए कुछ सोसाइटी के कैरेक्टर से। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋੜੀ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦਾ। ਮੇਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ। ਇੱਕ ਜੋੜੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਉਤੋਂ ਮੇਰੀ ਚਹੇਤੀ ਬੇਗਮ।
ये आपकी बेगम?
ਜੀ ਜੀ।
ਨੌ ਬੱਚੇ ਨੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਜਾ, ਕਿਹਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ।
माशाअल्लाह।
नौ बच्चे हैं?
ਜੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ।
तौबा करें, शर्म करें।
ਭਾਈ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਧੀਆਂ ਹੀ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਚਾਹੀਦਾ।
तो कितने बेटे हैं, कितनी बेटियां हैं?
ਮੇਰੇ ਤਿੰਨ ਪੁੱਤਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹੁਣ, ਛੇ ਧੀਆਂ, ਟੋਟਲ ਨੌ ਭਾਈ।
दो और करें।
ਵਜ੍ਹਾ?
पीएसएल में भेजें पूरी टीम।
ਪੀਐਸਐਲ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਘਰ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬਥੇਰਾ ਸਮਝਾਨੀ ਹੈ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਚੱਕਰ ਆਉਂਦੇ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ।
ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੂੰ।
ਦਫਾ ਤੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ।
करते क्या हो तुम?
ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੀ ਭਾਈ ਪਹਿਲੇ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੰਨੇ ਕਾਰੀਗਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਕਰੋਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਹੈ।
ਮੈਂ ਜੀ ਹੁਣ ਕੱਟ ਪੀਸ ਲੈਣਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਕੱਛੇ ਬਣਾਉਣਾ।
ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਵੇਚ ਦਿੰਦਾ, ਬੱਚੇ ਹੀ ਮੇਰੇ ਇੰਨੇ ਨੇ।
ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੀ ਘਰ 'ਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਸੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ।
ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਘਰ 'ਚ ਹੀ ਮੈਂ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ।
अच्छा, तुम कोई ढंग का काम करो। तुमने घर पे जो फौज पाल रखी है ना, अब तुम्हें चाहिए कि कोई ठीक ठाक काम करो, तगड़ा।
शुक्र है।
आफ्ताब साहब, ये जो लेडी हेल्थ विजिटर यहाँ बैठी हुई है ना, ये साम्राज्य और इस्तेमाल की इलामत है। हत्ता कि जो पोलियो के कतरे हैं, ये भी बहुत बड़ी जिल्लत है आफ्ताब साहब।
जी, आपने भी नहीं इन्हें समझाया।
सर, मैं जाती हूँ समझाने के लिए, आगे से कहती कि मेरे हस्बैंड बहुत सख्त हैं, अभी चली जाओ।
ਬੜਾ ਸਮਝਾਉਣ ਆਂਦੀ, ਅੱਗੋਂ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਹੈ।
शौहर को सख्त नहीं होना चाहिए।
आप किस चक्कर में बार बार बोले जा रहे हैं, अपनी बारी पे बोले। और ये आपकी टांग को क्या हुआ है?
मसला है मेरी टांग में, आपको मैंने बताया था गोली लगी है यहाँ पे।
ਗੋਲੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੁੱਤਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਧੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਲਾਭ ਹੈਗਾ ਜੀ।
ਛੱਡ ਦੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ, ਜਿੰਨੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਧੀ ਲੱਗਣ ਦਈ।
आप इस तरह ना कहें, देखें ये नामुनासिब है।
ਆਪ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਇੰਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਕੱਪੜੇ ਪਾਣੇ, ਰੋਟੀ ਖਵਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ?
खातून, औरत का काम यही है, घरदारी, बच्चों का ख्याल, मियाँ का ख्याल। नौ बच्चे क्या होते हैं? कुछ भी नहीं होते।
ਹਾਂ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ।
खातून, हम सात भाई हैं, कभी रिज़्क की कमी नहीं हुई।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਬੈਠੇ ਰੋਟੀ ਆਉਂਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ?
ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜਾਨ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗ ਰਹੀ।
ਹੁਣ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜਾਨ ਨਾ ਕਿਹਾ ਕਰ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਕਿਹਾ ਕਰ। ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।
ਸਰ, ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੁਰਬਤ 'ਚ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਜੁਐਲਰੀ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ।
अच्छा, वाह।
ਇਹ ਸਾਢੇ ਤਿੰਨ ਸੌ ਦਾ ਕੋਕਾ ਲਿਆ, ਸਵੇਰ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਆ।
ये है ज्वेलरी?
ਇਹ ਜੁਐਲਰੀ ਭਾਏ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵੇਖੀ ਵਿਕ ਜਾਣਾ।
खातून तवक्कल।
ਮੈਂ ਤੂੰ ਚੌਕਾ ਆਪਣੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚਣ ਲੱਗਾ।
कम में गुजारा करना सीखे, कम में गुजारा करना सीखे।
ਘੱਟ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ।
ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਛੋੜੋ, ਦੇਖ ਇੱਧਰ, ਇੱਧਰ ਵੇਖ, ਇੱਧਰ।
ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਛੱਡ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾ।
अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। खातून क्या हो गया? शौहर है आपके, मिजाजी खुदा हैं, उनकी इज्जत कीजिए। क्या मुंह दिखाएंगी रोज़े महशर कि आपका शौहर कह रहा है कि मेरी तरफ देखो, आपके लिए मेरी जान छट।
ਮੈਂ ਰੋਜ਼ੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਣਾ, ਮੈਂ ਨੌ ਬੱਚੇ ਵਿਖਾਵਾਂਗੀ, ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ?
कैसी औरत है खातून, अल्लाह की देन है, आप गलत बात कर रही हैं।
ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਤਲਾਕ ਨਾ ਕਰਾ ਦੇਣਾ।
एफएसजे खुदा के लिए आप भी कुछ बोलिए, ये तो माइक छोड़ ही नहीं रहे हैं।
ਉਹ
जब आप जहालत के हाथ में माइक देंगे तो यही कुछ होगा, ठीक है ना।
सर वो
आपने इतनी जहालत की बातें एक दिन में कभी नहीं सुनी होंगी जितनी आपको आज सुनने को मिली।
ओफ
आखिर क्या वजह है कि बांग्लादेश ने, अफगानिस्तान ने, इजिप्ट ने, ईरान ने, मलेशिया ने, इंडोनेशिया ने, हर एक ने आबादी को कंट्रोल किया। 1.5 से बढ़ने नहीं दी ग्रोथ, आपकी 2.5 और 3 के बीच है।
ओए होए होए होए।
दरमियान में चल रही।
ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦਿਖਾਏ ਟੀਵੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਮਨਸੂਬਾਬੰਦੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ, ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਟੀਵੀ।
या हमारे यहाँ तो कंट्रासेप्टिव के मेथड्स ही नहीं आते। People don't know the modern method.
नो, जो आपका इंडेक्स होता है कॉन्ट्रासेप्शन के अंडरस्टैंडिंग का, अडॉप्शन का, बहुत लो है, लोएस्ट है।
बहुत लो, यानी प्रिमिटिव मेथड्स हैं कंट्रासेप्शन के, तो फिर ब्लेम किसे करें?
सर हम बताती हैं, ये सीखती नहीं है, डरती हैं अपने शोहरों से।
ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਦਾ ਹੈ।
तो ठीक करता ना खातून, वो उसका हक है। अगर आप मजबूर करेंगे तो वो ठुड्डा ही मारेगा आपको। तुच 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 तुच। ये जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया इस मुमलिकत खुदादाद का।
ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੇ ਦਰਖਾਸਤ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਬੜੀ ਤਪੀ ਜੇ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਤੈਨੂੰ ਸੂਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ਮੈਂ ਅੱਗ ਲਾ ਦੇਣੀ ਸੂਟ ਨੂੰ।
ਅੱਗ ਕਿਉਂ ਲਾ ਦੇਣੀ? ਐਡਾ ਸੋਹਣੀ ਸ਼ਾਲ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੀ।
ਚੱਕਰ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਆਉਂਦਾ, ਕੱਲ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਡਿੱਗ ਪਈ ਹਾਂ।
ਅੱਛਾ, ਜਾਂ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਡਿੱਗਦੀ ਜਾਂ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਡਿੱਗਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ।
FSJ what is the reason, ये क्यों मेंटालिटी चेंज नहीं होती?
सबसे ज़्यादा जो वजह है वो है जहालत की। जहाँ पर आपको शऊर ना हो, ठीक है ना, तो वहाँ पर यही कुछ होगा।
हम्म
वो साहब जो बैठे हुए हैं वो इसी तरह जो है इनको तलकीन देते रहेंगे। ये जो हैं इनको एहसास नहीं होगा कि मेरी बीवी है। एक तरफ तो कहते हैं कि मेरी बड़ी महबूब बीवी है, मेरी बड़ी खूबसूरत बीवी है, मेरी बड़ी चहेती है,
चहीती बीवी है
ਔਰ ਕਿਆ
ठीक है ना। दूसरा ये अंदाज़ा नहीं है कि उसकी सेहत पे क्या असर हुआ हुआ है, ठीक है ना।
सेहत पे।
वो उसके नौ बच्चे हैं, उनका क्या होगा।
और सर ये तो अभी नौ बच्चे कह रही हैं, बीच में सेहत में कितने अबॉर्शंस होते हैं, मिसकैरेजेस होते हैं, नियोनेटल डेथ्स होती हैं, हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, ना सिर्फ माँ की बल्कि औलाद की भी।
और इसका रिलीजन के साथ बहुत कम ताल्लुक है।
ये बिल्कुल ये समाजी सर मसला है
ये समाजी है, ये ज़्यादातर बिहेवियर है,
सर हम
बिल्कुल, क्योंकि सर ये देखें प्रिमिटिव सोसाइटीज़ जो हैं, इंडिया के अंदर भी ये मसला है कि वो बॉय की ख्वाहिश में ज़्यादा बच्चे हैं।
कल्चरल बिहेवियर है, जिसकी वजह से ये सब कुछ हो।
जब चाइना था अब से कुछ अर्सा पहले, वहाँ भी ये थॉट थी, रशिया में ये थॉट थी। तो ये सर समाजी मसले हैं, तहजीबी मसाइल हैं, ये सिर्फ खालिस मज़हब का मसला नहीं है। जैसे अभी मिसाल दी गई, कई मुसलमान ममालिक ने बड़ी कामयाबी के साथ ख़ानदानी मनसूबाबंदी की है।
तकरीबन सब ने, कहीं
जी हाँ,
सबने की है,
नहीं सब ने।
जी हाँ।
सबने की।
ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ, ਜੁਰਮਾਨੇ ਕਰਨ।
अस्तगफिरुल्लाह, जुर्माने, इसीलिए हम सी पैक के खिलाफ हैं।
सी पैक को भी ले आए पॉपुलेशन प्लानिंग में।
सीपैक का क्या ताल्लुक है?
ਭਾਜੀ ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ ਦਾ ਸੀ ਪੈਕ ਨਾਲ ਕੀ ਤਾਲੁਕ ਹੈ?
ये चाइनीज मॉडल है भाई, जुर्माने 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 करते रहो। पहले जुर्माना किया, क्या फायदा हुआ उसका, ठीक है, अब इजाजत दे दी। क्यों? बच्चे लावारिस हो गए। वहां पर चाचे ताए नाने मामे फुफे ये रिश्ते हैं ही नहीं। अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसा माशरा होगा, ये कैसी ममलिकत होगी जहां पे ये रिश्ते ही नहीं है। मुझे बताइए aftab साहब, मैं बात गलत कर रहा हूं या सही कर रहा हूं?
ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਦੱਸੋ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਚਾਂ ਵਾਲਾ ਪਰੌਂਠਾ ਨਹੀਂ ਖਾਏ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਸੌਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਹੱਲਾਸ਼ੇਰੀ ਦੇਈ ਜਾਂਦੇ।
तो यार उसकी सेहत का मसला है, वो मर जाएगी बेचारी।
तो खाना खाएं ठीक हो जाएंगी, कुछ नहीं होता।
ਅਗਰ ਇਹਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ aftab ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾ ਲਓ, ਜੇ ਹੁਣ ਵੀ ਬਾਜ਼ ਨਾ ਨਾ ਆਇਆ ਮੈਂ 15 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਦੇਣੀ ਜੇ।
मेरी बात सुनो, तुम हक रखते हो, अगर ये इनकारी है तो अल्लाह की ये दुनिया बहुत वसी है।
ਹਾਂਜੀ,
बात नहीं
तो वैसे ये भी एक बड़ी गलत बात है कि बेटे की ख्वाहिश में पहले सात आठ नौ बच्चों की बच्चियों की लाइन लगा देना और उसके बाद ये औरत पे इल्ज़ाम देना तुम्हारे से बेटा नहीं हो सकता, दूसरी शादी तीसरी शादी या इवन डिवोर्स दे देते हैं।
प्रॉब्लम जो है वो जहालत ही है ना।
सर हमारे कस्बा गुजरात में एक खातून है, उसकी तेरह बेटियां हैं और उसका हस्बैंड उसके साथ सख्ती करता है। वो इतनी बीमार हो चुकी है कि वो अपना इलाज भी नहीं करवा रही, उसके पास इतने पैसे भी नहीं है ना अपनी बच्चियों को सही तालीम दिलवा रही है।
तेरह बच्चियां,
जी, और बेटे की आस में है कि शायद अब की बार बेटा हो, शायद अब की बार बेटा हो, उसका शौहर कहता है।
उसे
सर अगर एक बेटा हो भी जाए तो उसके बाद दूसरा होता है, फिर मतलब उन...
लाइबिलिटी होगा। सारे के सारे जो ये अब पैदा किए चला जा रहा है ना, वो पागल, वो लाइबिलिटीज पैदा कर रहा है।
और सर एक थोड़ी होगा, छोटी छोटी बच्चियों की शादियां कर दी जाएंगी, चाइल्ड लेबर पे लगाया जाएगा, इन सबको ना तालीम ना खुराक ना तहजीब, कुछ नहीं
इनमें से बहुत सारी बच्चे पैदा करते करते जान से जाएंगे,
करते जाएंगे।
इसके पीछे भी जो असल वजह है ना वो आपकी इकोनॉमिक्स है, क्योंकि उस बच्ची को घर में रखना नहीं जा सकता,
रखा नहीं जा सकता,
बिल्कुल
ठीक है ना, अफोर्ड नहीं कर सकते, इसीलिए जल्दी शादी कर दी जाती है।
अफोर्ड नहीं कर सकता। ओए होए
छोटी छोटी उम्रों में करते हैं, उनका रिप्रोडक्टिव स्पैन ज़्यादा होता है, फिर वो तेरह तेरह चौदह चौदह बच्चे करते हैं।
कि जान छूटे।
बिल्कुल ऐसे ही है।
ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੀ ਛੋਟੀ ਹੈਗੀ ਸਾਂ, 13 ਸਾਲ ਦੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਸੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਾਲੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਕਿੱਥੋਂ ਵੇਖਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਮੈਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ।
ਮੈਂ ਵੀ ਤੇ ਉਦੋਂ 17 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਏਡੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੇਰੇ
ਬੱਚਿਆਂ ਸੋਚ ਮੁਸਤਕਬਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ।
ਬੱਚੇ ਆਪੇ ਹੀ ਪਲ ਪੁਲ ਜਾਣੇ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਲ ਗਿਆ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਪਲ ਗਈ।
ਆ ਆਪੇ ਕਿਤੇ ਕੀੜੇ ਮਕੌੜੇ ਨੇ ਆਪੇ ਪਲ ਜਾਣੇ, ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਾਨ ਵਾਲੇ ਨੇ
ਛੱਡ ਦੇ, ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਵਾਰਸ ਹੈ।
ठीक कह रही हैं, मेरी हमदर्दियां आपके साथ हैं।
ਬੱਚੇ।
खातून, मेरी बात सुनिए, रोटी का वादा अल्लाह ने किया है।
ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਸੋਟੇ ਮਾਰੇ ਨਾ ਮਾਰ ਲਓ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਦੌਰ ਹੈਗਾ, 2020 ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰੋ, ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰੋ।
खातून, मैं वही बात कर रहा हूं कि अल्लाह ने वादा किया है कि आप भूखे नहीं सोएंगे, तो नौ बच्चे खाना खा के ही सोते हैं।
ਸੌਂਦੇ ਨੇ ਰੋਜ਼, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਦਰਬਾਰ ਤੇ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਐਡਾ ਚਾਵਲਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਪਰ ਭਰ ਕੇ ਲਿਆਉਣਾ।
और ठीक है,
अल्लाह
ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਖੁੱਲ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਆ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਖਾਣਾ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਈ ਵਾਰ।
मौलाना सुनिए, वो खैरात का खाना बच्चों को खिलाता है।
ये हुकूमत को देखना पड़ेगा, हुकूमत को देखनी पड़ेगी।
हर चीज हुकूमत को देखनी पड़ेगी।
क्यों क्यों हमारी यूथ के पास काम नहीं है, क्यों हमारे जवान लड़के लोग जो इसी तरह फिर रहे हैं उनके पास काम करने को नहीं है, तो वो क्या करेंगे?
अच्छा, जब तक काम नहीं है, जब तक काम नहीं है,
उस वक्त तक तो रुक जाए।
हाँ जी,
ये हाथ हौला रख लें, आबादी थोड़ी सी कम हो लेने दें।
देखिए कुछ तो करना है, जवान आदमी है, कोई एक्टिविटी नहीं है।
ਤੇ ਨੌ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੋਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੂਡੋ ਖੇਡਣ ਦਿਆ ਸੀ।
ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ, ਬੇੜੇ ਗਰਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ।
खातून, आप गलत बात कर रही हैं, आपको कफारा अदा करना पड़ जाएगा इसका।
ਬਾਜੀ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮੇਰੇ 'ਚ ਬਲੱਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਕੱਲ ਮੈਂ ਸਬਜ਼ੀ ਲੈਣ ਗਈ, ਉਸੇ ਸਬਜ਼ੀ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਡਿੱਗ ਪਈ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਫਰੂਟ ਖਵਾਓ, ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਜੂਸ ਪਿਲਾਓ ਕੋਈ।
ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਗਾਜਰਾਂ ਦੀ ਬੋਰੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀ, ਪੂਰੀ ਗਾਜਰਾਂ ਦੀ।
ਗਾਜਰ ਦੀ ਬੋਰੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਛਿੱਲ ਕੇ ਦੇ, ਜੂਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਪੈਸੇ ਮਿਲਣਗੇ।
ਹਾਂ ਤੇ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ।
मेहनत, मेहनत हो रही है,
90 ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਬੋਰੀ ਦੇ।
ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਬੜੇ ਕੰਮ ਕਰਨੀ ਆ, ਨਿੰਮਕੋ ਵੀ ਭਰ ਲੈਣੀ ਆ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਆਵੇ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਆ, ਬੱਚੇ ਵੀ ਪਾਲ ਲੈਣੇ।
ओफ। अच्छा, और अफसोस ऐसे घरों में काम भी ख़वातीन करती हैं, मर्द हजरात सिर्फ एंजॉय करते हैं, लग्जरी लाइफ के लिए पैदा है।
ਇੰਜੋਏ ਕੀ, ਘਰ ਝੂਲੇ ਲੱਗੇ ਸ਼ਾਂ ਪਾ ਜਾਂ ਕੀ ਉੱਥੇ ਐ ਨਹੀਂ
कोई काम करते हैं, सारा दिन घरों में पड़े रहते हैं।
कच्छे बेचता है, कच्छे।
वो बता तो रहे कि
ਕੱਛੇ
अच्छे बेच
क्यों? आसान है बहुत, मेहनत नहीं करनी।
आसान है।
ਅੱਗੋਂ ਠੰਡ ਆਂਦੇ ਹੀ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਰਜ਼ਾਈਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕੋ ਰਜ਼ਾਈ 'ਚ ਸਾਰੇ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ।
अच्छी बात है, प्यार बढ़ता है इससे।
ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ? ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦੇ 17 ਬੱਚੇ ਸਨ ਔਰ ਡੀਸੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਇਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ।
ਮੈਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪਰਚਾ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਦੋਵਾਂ ਤੇ, ਇਹਦੇ ਦਾਦੇ ਤੇ ਵੀ ਤੇ ਡੀਸੀ ਤੇ ਵੀ।
दोनों से मुराद
ਔਰ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਦਾਦ ਮਿਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ।
कब मिलती है वहां पे भी?
ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉੱਥੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੇ।
हैं?
ओए होए, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि वो कितनी बड़ी जिल्लत है हुकूमतों के लिए।
ਕਿਉਂ?
ये ऑस्ट्रेलिया में इसको डोल कहते हैं, ये जो देना पड़ता है ना वेलफेयर स्टेट को।
उनका फेलियर।
ਅਸੀਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਡੋਲ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸੀ।
ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ
बाकी नौ बच्चे डोल से कहां से कहां पहुंच जाते।
ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਲਕ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਇੱਥੇ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੀ।
तुम शुक्र करो कि तुम्हारे ऊपर केस नहीं हो रहा।
ਕਾਹਦਾ?
ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹੋਰ ਕੀ।
अच्छा एफ एस कि बताइए, गवर्नमेंट की तरफ से कॉन्ट्रासेप्शन या इनकी काउंसलिंग के लिए कुछ होता है?
उतना नहीं होता जितना होना चाहिए। स्टॉप स्टार्ट, ठीक है ना, ये कभी एकदम जो है वो पूरा जो है कैंपेन चलाया जाता है, फिर काफ़ी अरसे के लिए चुप हो जाते हैं। ज़्यादातर जो है वो ये मौलाना साहब जो है ना, इनकी जहालत से डरते हैं।
उफ।
जिस किस्म की जहालत की बातें यहाँ ये कर रहे हैं, यही बार भी ये करते रहते हैं।
और पढ़े लिखे हुक्मरान भी तो जाहिल हैं, सिर्फ वही नहीं है।
हम्म
ये जो इस काम के लिए रकम मुख्तस करते हैं बजट में, एक तो वो इंतहाई मीगर अमाउंट होती है, फिर साल के एंड में जब ख़त्म हो रहा होता है तब आके बजट रिलीज होता है, एंड पे टेल पे होता है।
हम्म
वो इतने दिन नहीं होते कि वो पैसा स्पेंड कर सके, वो लैप्स हो जाता है।
सबसे आपको पता है इंटरेस्टिंग जो है, सबसे इफ़ेक्टिव फैमिली प्लानिंग का प्रोग्राम जो है वो जनरल ज़ियाउल हक के वक्त में शुरू हुआ। इस्लामाइजेशन का जब बहुत ज़्यादा बात होती थी उस वक्त शुरू हुआ 1986 में
इसलिए कि ये सब उसके साथ थे, जो वो कहता था ईमान जाते थे। अब भी अगर आप चाहें तो उन्हें मना सकते हैं, उनको मराआत दें, उनकी बात सुनें, उनको अपने करीब बिठाएं, इक़्तिदार में शिरकत दें।
बना सकते।
क्यों नहीं देते वैसे? इन्हें इक़्तिदार में शिरकत देनी चाहिए। ये मुल्क बना इन लोगों के जोर पे था, अब आपने साइड पे कर दिया उन्हें, सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पे टरखा दिया उन बेचारों को। अगर कहा था पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह, तो पूरा करो ना, फिर उसके ऊपर उनका हक अदा करो। अब हम टके टके की बातें करते हैं कि उलमा ने टेक ओवर कर लिया, मौलवियों ने टेक ओवर कर लिया। मौलवियों ने अभी टेक ओवर करना है।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह aftab साहब, कितनी खूबसूरत बात आपने की है।
ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਨਾ aftab, ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮਰ ਗਈ ਜੇ ਫਿਰ।
ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀਏ, ਪਾਰਲਰ ਜਾਇਆ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ।
ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਪਾਰਲਰ ਤੋਂ ਨੌ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਤੂੰ?
ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਵਾਲ ਡਾਈ ਕਰਵਾ।
ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਟਿੰਡ ਕਰਾ ਲੈਣੀ ਹੈ।
अच्छा जी, नाइन्टीज़ में एक लाख लेडी हेल्थ विजिटर्स भर्ती हुई।
सर मैं भी उसी दौर में हुई थी।
तो काम तो आपसे लिया नहीं गया। आज आप ये जो फैमिली प्लानिंग के हवाले से मेरा ख्याल है एंड पे है, लोएस्ट प्रायोरिटी इस मुल्क की फैमिली प्लानिंग है। और ये बात दुरुस्त है कि ज़ियाउल हक के दौर के बाद कभी किसी ने जुर्रत नहीं, ये नहीं कि ध्यान नहीं दिया, कहते सब हैं, अमल दरामद करने की जुर्रत नहीं की।
जरूरत नहीं।
ਵੈਸੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ?
ये जो हैं बैठे हुए,
कोई करके दिखाए फिर देखेंगे।
सर बेनज़ीर भुट्टो साहबा के दूसरे दौरे हुकूमत में 1993 से 1996 तक आपको याद सर होगा काफ़ी इस हवाले से काम किया गया।
ग्रीन स्टार उसी वक्त
बहुत ग्रीन स्टार किया गया था, मीडिया के जरिए बड़ा शऊर पैदा करने की कोशिश की
कंट्रासेप्शन के तरीके, मीडिया के ऊपर कैंपेन्स, टीवी के ऊपर कैंपेन्स चलने लगी थी कंट्रासेप्शन के हवाले से।
जी जी बिल्कुल सर, ये काम
ये जो टैबू हुआ करता था, ये बात दुरुस्त है, लेकिन फिर रुक गया ना।
उस पीरियड में उनको सपोर्ट भी हासिल थी, मौलाना फजलुर रहमान उनके साथ थे।
मौलाना फजलुर रहमान, जी हाँ बिल्कुल।
है ना? तो ये ये जो एलिमेंट आप बात कर रहे हैं ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि जब तक इनको हिस्सा नहीं मिलेगा तो ये इसी तरह चीखते रहेंगे, इसी तरह अस्तगफिरुल्लाह
जी जो कुछ चाहे मनवा लें, सिर्फ उन्हें इन्वॉल्व करें। हिस्सा देना ये तो शायद मैं समझता हूँ प्रोजैक है, उन्हें इन्वॉल्व कर लें, भरपूर तरीके से इन्वॉल्व करें, उन्हें तरला करें, मिन्नत करें, ऐसी क्या बात है, हम ही में से है ना।
इनको उसका हिस्सा बनाएं। 1986 87
मैं तो खुद कहता हूँ ये काम इन्हीं से करवाएं।
वुडवर्ड्स ने पूरा एक कैंपेन चलाया था, तो उसमें बेबी शोज किए थे उन्होंने। उन बेबी शोज में जो चीफ गेस्ट होता था वो मौलाना साहब के भाई बंद थे। तीन हज़ार शोज हुए, एक जगह भी किसी मौलाना साहब ने ये नहीं कहा कि ये जो बात हो रही है कि जी बच्चों में आपके फासला होना चाहिए, एक ने भी उसको कंडेम नहीं किया, सबने सपोर्ट किया।
लेकिन मेरा ख्याल है ये जो उस दौर में जो कैंपेन चली थी उसके कुछ असरात मेरा ख्याल है अपर मिडिल क्लास फैमिलीज़ में महसूस होते हैं, वहाँ कुछ रियलाइजेशन है कि बच्चे ज़्यादा नहीं होने चाहिए।
जी
सर देखिए, ट्रेजिडी जो क्लास पढ़ी लिखी है, जो दो तीन चार पांच बच्चे भी पैदा कर ले तो उनके साथ इंसाफ कर सकती है, वो स्क्वीज होती चली जा रही है, और जो बिल्कुल शुतर बेमुहार है वो आपके सामने।
उस क्लास में भी जितनी मर्जी काउंसलिंग कर दी जाए, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ फीमेल्स को दी जाती है। Males never follow contraception methods, क्यों?
अगेन The cultural impact. जो बिलीफ है, जो पेट्रियार्कल सिस्टम है, जो मर्द की जो पोजीशन बनाई गई हुई है, इस पर बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं कि मिजाजी खुदा
Because they are couple, दोनों की इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Why is it only on the female?
वो इसलिए कि उसको लगता है कि he is a lesser man if he follows contraception.
Yes,
ठीक है ना, ये असल वजह है।
तो यही बात है, गुनाह है सर।
सेक्रीफाइस नहीं करता वो, वो सेटल विद लेस नहीं करता।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही है।
सर हमारे और भी मसाइल हैं, हमें फंड्स कम दिए जाते हैं, हमारी सैलरियाँ कम हैं, हमारी ड्यूटियाँ इतनी दूर लगाई जाती हैं, हम अपने पल्ले से कैसे पैसे लगा के जाएं?
फिर आपका एक और बड़ा मसला है कि फैमिली प्लानिंग को हेल्थ के दीगर प्रोग्राम्स के साथ क्लब नहीं किया जाता। हेल्थ में काफ़ी काम होता है, ये तो काम है ही नहीं।
हम्म,
हमारे हुक्मरान इसको काम समझते ही नहीं है। जैसे वो शेर है ना कि क्या कहें उससे कि जो बात समझता ही नहीं, वो तो मिलने को मुलाकात समझता ही नहीं। वो इस जैसा बंदा है।
ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਟ ਸਕਦੇ, ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ। ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਬਹਰਹਾਲ
तो आप ही हट जाइए फिर।
ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੂਸਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਨਾਬ।
ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਭਾਵੇਂ ਵੀ ਕਰ, ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਛੱਡ, ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਵੇ ਤੇਰਾ।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह।
ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ।
वो खुद कह रही है तुम्हारे पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई, अवेल करो उसको, अवेल करो।
ਕਿੱਥੇ ਅਵੇਲ ਕਰ ਲਵਾਂ? ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਤੇ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਅਵੇਲ ਕਰਾਂ।
दुनिया भरी पड़ी है मेरे दोस्त।
ओए होए।
मौलाना साहब कौन सी दुनिया, क्या कह रहे हैं उनको आप?
ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਹੈ।
देखो तुमने नौ बच्चे पैदा किए हैं, अब तुम्हारी ये सजा है कि तुम जितना काम करते हो ना, ओवर टाइम लगाओ, डबल करो।
ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। हाँ जी,
डबल करोगे तो इन बेचारों को खुराक मुनासिब मिलेगी, इन्हें तालीम मिलेगी।
ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ।
सर आप एक शेर सुनाया करते हैं जी।
ज़मीर जाफरी का शौक से नूरे नज़र लख्ते जिगर पैदा करो, जालमों थोड़ी सी गंदम भी मगर पैदा करो।
ਸੁਣ ਲਾ ਜ਼ਾਲਮਾ, ਸੁਣ ਲਾ।
ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੋ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਭਾਈ।
माशाअल्लाह, यही बहुत है, यही बहुत है मेरे भाई, यही बहुत है।
ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ?
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕੋ ਸ਼ੇਰ 'ਚ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਤੀ, ਹੁਣ ਨਾ ਸਮਝੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ।
ਮੈਨੂੰ ਕੋਕਾ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ, ਉਹ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਪੀਟੀਵੀ ਚ ਕੁੜੀ ਪੜ੍ਹਦੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਮਿਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ।
ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੋਰ ਪੈਦਾ ਕਰ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਨੈਲਸਨ ਮੰਡੇਲੇ ਵਰਗੀ ਹੋਵੇ।
फिर आज के प्रोग्राम का वक्त हुआ ख़त्म। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।